किसानों के लिए एक सोलर पम्प योजना, इस योजना के अंतर्गत किसानों को 60 परसेंट तक सब्सिडी दी जाती है। साथ ही अगर एससी, एसटी या फिर टीएसपी क्षेत्र से हैं तो इनको 100 परसेंट तक सब्सिडी दी जाती है। अगर हम अपने खेत में सोलर पंप लगवाना चाहते हैं, यानी कि सूर्य प्लेट लगवाना चाहते हैं, गवर्नमेंट के द्वारा हमें 60 परसेंट तक सब्सिडी मिलती है। तो इस सोलर पम्प योजना के अंतर्गत हमें अगर फॉर्म भरना हो तो हम किस तरह से फॉर्म भर सकते हैं, किस तरह से हम अपने खेत में सोलर पंप लगवा सकते हैं, हमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत होती है। नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप सभी देख रहे हैं Job Alert Guru. आज हम आपको सबसे पहले बताने वाले हैं इस सोलर पम्प योजना के अंतर्गत तीन एचपी से लेकर सात पॉइंट पांच एचपी तक हम अपने खेत में सोलर पंप लगवा सकते हैं। तो अब हम आपको बताने वाले हैं कि सोलर पंप लगवाने के लिए किसान के पास कम से कम कितनी जमीन होनी चाहिए, यानी कि अधिकतम कुछ भी हो सकती है लेकिन कम से कम कितनी जमीन होनी चाहिए। अगर कोई किसान तीन एचपी के सोलर पंप लगवाना चाहता है तो उस किसान के पास कम से कम 0.4 हेक्टेयर जमीन होना जरूरी है, तभी वो अपने खेत में तीन एचपी के सोलर पंप लगवा सकता है। इसी तरह से अगर कोई किसान पांच एचपी का सोलर पंप लगवाना चाहता है तो उसके पास कम से कम 0.75 हेक्टेयर जमीन होना जरूरी है, तभी वो अपने खेत में पांच एचपी का सोलर पंप लगवा सकता है। अगर कोई किसान 7.5 एचपी का सोलर पंप लगवाना चाहते हैं तो उसके पास कम से कम एक हेक्टेयर जमीन होना जरूरी है। अगर एक हेक्टेयर से कम जमीन है तो वो 7.5 एचपी का सोलर पंप नहीं लगवा सकता है। अधिकतम जमीन कुछ भी हो सकती है, यानी कि हो सकता है कि दो हेक्टेयर हो, तीन हेक्टेयर हो, लेकिन कम से कम तीन एचपी के कनेक्शन के लिए 0.4 हेक्टेयर होना जरूरी है और पाँच एचपी के सोलर पंप के लिए कम से कम 0.75 हेक्टेयर जमीन होना जरूरी है और, और 7.5 एचपी सोलर पंप के लिए कम से कम एक हेक्टेयर जमीन होना जरूरी है। इस सोलर पम्प योजना के अंतर्गत किसानों को 60% सब्सिडी दी जाती है, यानी कि सोलर पंप लगवाने के लिए जितना भी खर्चा होता है उसका 60% तक सब्सिडी दी जाती है। अगर किसान एससी, एसटी या फिर टीएसपी क्षेत्र से हैं तो उनका 100% तक सब्सिडी दी जाती है। अगर वो अपने खेत में तीन एचपी का या फिर पाँच एचपी का सोलर पंप लगवाता है तो उसे 100% सब्सिडी दी जाती है। तो आइए हम आपको डिटेल से बताते हैं कि अगर कोई किसान अपने खेत में सोलर पंप लगवाना चाहता है तो वो किस तरह से फॉर्म भरेगा, उनको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत होगी, फॉर्म भरने के बाद में कितने महीने या फिर कितने दिन बाद में किसान के खेत में सोलर पंप लग जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप अपने खेत में भी सोलर पंप लगवाना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। और अब हम आपको दिखाने वाले हैं कि आप ऑनलाइन फॉर्म कैसे भर सकते हैं, आपको किन किन डॉक्यूमेंट की जरूरत होगी। तो चलिए दोस्तों, आप सभी को ले चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर और वहीं पर ऑनलाइन फॉर्म भर के दिखाते हैं।
खेतों में सोलर पंप लगवाने के लिए प्रधानमंत्री कुसुम योजना के अंतर्गत हमें ऑनलाइन फॉर्म भरना होता है और प्रधानमंत्री कुसुम योजना केंद्र सरकार की योजना है और राज्य सरकारों ने अपना अलग अलग पोर्टल जारी कर रखा है। आज हम आपको बताने वाले हैं कि राजस्थान के किसान किस तरह से अपने खेत में सोलर पंप के लिए ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर आपको मिलता है किसान या नागरिक लॉगिन, जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो परिवार का जो जन आधार कार्ड में सभी सदस्य जुड़े हुए हैं, उस जन आधार कार्ड में सबसे ऊपर एक जन आधार आईडी दी गई है, जन आधार नंबर दिए गए हैं, वो यहाँ पर टाइप करेंगे, सबमिट कर देंगे। जन आधार कार्ड में जितने भी सदस्य हैं उन सब का नाम आ जाएगा। जिस किसान के नाम से जमीन है या फिर हम जिस किसान के नाम से सोलर पंप के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं उस किसान को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और आधार कार्ड से जुड़े हुए मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, तो हमें सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में किसान के मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर टाइप करेंगे और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम ओटीपी को वेरीफाई करेंगे तो इस तरह से हमारे सामने फॉर्म ओपन हो जाएगा। सोलर पंप सब्सिडी के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले यहाँ पर दिशा निर्देश दिए गए हैं, इसे भी हमें ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है क्योंकि इन सभी नियम और शर्तों का हमें पालन करना है। जिन कृषकों के नाम भू स्वामित्व है तथा सिंचाई का स्रोत कुआं, ट्यूबवेल या फिर फॉर्म डिग्गी आदि है या फिर विद्युत कनेक्शन नहीं है तथा डीजल इंजन या फिर अन्य वैकल्पिक साधन अपनाते हैं, वही किसान इसके लिए ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। कम से कम 0.4 हेक्टेयर भूमि होना जरूरी है और जनजातीय क्षेत्र में कम से कम 0.2 हेक्टेयर भूमि होना जरूरी है। आवेदन करते समय हमें भूमि की जमाबंदी की प्रति जन आधार कार्ड, आधार कार्ड, सिंचाई के स्रोत का प्रमाण पत्र, कृषि विद्युत कनेक्शन न होने के संबंध में शपथ पत्र भी अपलोड करना होगा। साथ ही कृषक द्वारा प्रशासनिक स्वीकृति उपरांत निर्धारित कृषक हिस्सा राशि ऑनलाइन उद्यान विभाग के बैंक खाते में जमा करवाई जाएगी। संयंत्र स्थापना हेतु कार्यादेश जारी होने के पश्चात फर्म द्वारा कृषक के खेत पर सामग्री आपूर्ति की जाएगी तथा कृषक द्वारा अपना निर्धारित सिंचाई स्रोत एवं स्थान फर्म को उपलब्ध कराया जाएगा। फर्म द्वारा संयंत्र स्थापित कर कृषक को संयंत्र के संचालन एवं रखरखाव की भी जानकारी दी जाएगी। संयंत्र यानी कि सौर ऊर्जा पंप स्थापित होने पर फर्म द्वारा जिला कार्यालयों को सूचित कर भौतिक सत्यापन करवाने हेतु सूचित किया जाएगा। उसके बाद में जिला स्तर के अधिकारियों द्वारा निर्धारित मापदंड के अनुसार भौतिक सत्यापन कर अनुदान जारी करने की अभिशंसा की जाएगी। तो यहाँ पर मैंने सभी दिशा निर्देशों का ध्यान से पढ़ा है, इसे सेलेक्ट कर लेना है और आगे बढ़े पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम आगे बढ़े पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले किसान की डिटेल आ जाएगी, यानी कि जन आधार कार्ड में हमने जिसका भी नाम सेलेक्ट किया है, जिसके भी नाम से भूमि है, उसकी सब कुछ डिटेल ऑटोमेटिक हमारे जन आधार कार्ड से आ जाएगी। अगर कोई किसान लघु या फिर सीमांत किसान है तो वो अपने जन आधार कार्ड में अपनी श्रेणी को अपडेट कर लें ताकि उनको लघु और सीमांत कृषक का फायदा मिल सके। यानी कि जिन किसानों के पास दो हेक्टेयर से कम जमीन है वो अपने जन आधार कार्ड में अपना कृषक श्रेणी अपडेट कर लें। तो यहाँ पर सबसे पहले किसान का नाम, जाति, उपजाति, लिंग क्या है, मोबाइल नंबर, सब कुछ एड्रेस ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पर एक ऑप्शन है एकल उपयोगकर्ता, दूसरा है बहु उपयोगकर्ता, यानी कि एक ही किसान इस सोलर पंप के लिए फॉर्म भर रहा है या फिर दो या फिर तीन किसान फॉर्म भर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने एकल उपयोगकर्ता ही सेलेक्ट किया है। उसके बाद में संयंत्र का स्थान ऊपर लिखिए पत्ते के अनुसार है, ऊपर जो एड्रेस दिया गया है उसी के अनुसार है तो हाँ पर सेलेक्ट करेंगे, अगर अन्य एड्रेस है तो नहीं को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में हम सोलर पंप कौन से गांव में, कौन से जिले में, पिन कोड क्या है, हमारा पूरा एड्रेस किस स्थान पर हम सोलर पंप लगवाना चाहते हैं उसका एड्रेस देंगे। उसके बाद में सिंचाई का जल स्रोत क्या है, डिग्गी है, खेत तलाई है, या फिर जल होज है, या फिर कुआं है, या फिर ट्यूबवेल है, या फिर जल संयंत्रण संरचना है, या फिर अन्य है, जो भी आपके खेत में है। तो ज़्यादातर आजकल ट्यूबवेल ही है तो हम ट्यूबवेल सेलेक्ट कर लेते हैं या फिर अन्य सेलेक्ट कर लेते हैं। हमारे खेत में जो भी स्रोत है उसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में जल की गुणवत्ता सिंचाई के लिए उपयुक्त है तो हाँ पर यहाँ सेलेक्ट कर देना है। क्या सिंचाई के लिए बिजली कनेक्शन है तो यहाँ पर नहीं सेलेक्ट कर लेना है। डीजल पंप सेट की उपलब्धता है या फिर नहीं है तो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में फसल का विवरण पूछा गया, कृषि फसलें हैं या फिर बागवानी फसलें हैं या फिर अन्य हैं, हमारे खेत में जो भी हम फसल बोते हैं उसे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में किसानों की श्रेणी क्या है, सीमांत है या फिर लघु है। अगर आपके पास दो हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीन है तो किसान की श्रेणी अन्य होगी। उसके बाद में ग्रीन हाउस या फिर शेड नेट हाउस या फिर लो टनल या फिर जल संग्रहण ढांचा या फिर अन्य है तो यहाँ पर हमें एक को सेलेक्ट करना है छह में से। उसके बाद में फर्म का नाम यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, हम कौन सी फर्म से सोलर पंप लगवाना चाहते हैं उस फर्म का नाम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में जल स्रोत अनुसार आवश्यक पंप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। और हमें ये फॉर्म भरते समय दो डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, एक हमारे खेत की जमाबंदी, दूसरा है एक शपथ पत्र है जो पटवारी या फिर पंच या फिर सरपंच या फिर कृषि पर्यवेक्षक के द्वारा प्रमाणित किया हुआ सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। डॉक्यूमेंट अपलोड करने से हमें दस नंबर पर फर्म का नाम सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही हम फर्म का नाम सेलेक्ट करेंगे उसके बाद में जल स्रोत के अनुसार आवश्यक पंप आ जाएंगे। तो यहाँ पर जल स्रोत अनुसार पंप हमें दो टाइप के मिल सकते हैं, पहला है पानी के अंदर, दूसरा है पानी के बाहर। यानी कि यानी कि डिग्गी से हमें सिंचाई करनी हो तो पानी के बाहर पंप लगेगा, अगर हमें ट्यूबवेल या फिर कुआं से सिंचाई करनी हो तो हमें पानी के अंदर पंप की जरूरत होगी। तो ज्यादातर जो सोलर पंप लगवाए जाते हैं वो पानी के अंदर वाले पंप के लिए ही फॉर्म भरा जाता है। तो हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं पानी के अंदर वाले पंप के लिए, एसी है, डीसी है, वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में मोटर का प्रकार में वाटर फायर्ड सेलेक्ट करेंगे, संयंत्र का प्रकार नॉर्मल सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में पंप क्षमता यहाँ पर एचपी में दी गई है, तीन एचपी से लेकर दस एचपी के सोलर पंप हम अपने खेत में लगवा सकते हैं।
अगर एससी, एसटी या फिर जनजातीय क्षेत्र से हैं और अगर वो अपने खेत में सोलर पंप फ्री में लगवाना चाहते हैं हंड्रेड परसेंट सब्सिडी के साथ में, तो वो तीन एचपी से लेकर पाँच एचपी तक के सोलर पंप फ्री में लगवा सकते हैं। अगर कोई किसान 7.5 एचपी या फिर 10 एचपी का सोलर पंप लगवाना चाहते हैं तो उस किसान को 60 परसेंट तक सब्सिडी दी जाएगी। तो यहाँ पर हमें आवश्यक दस्तावेज में एक नंबर पर जमाबंदी अपलोड करना है और दो नंबर पर एक शपथ पत्र है। तो ये एक शपथ पत्र इसलिए है कि जल संग्रहण ढांचा या फिर डिग्गी फार्म पौंड जल हौज के संबंध में विद्युत कनेक्ट विहीन कृषक हेतु दे शपथ पत्र है, जिस पर किसान का नाम, पिता का नाम, जाति, निवासी, भूस्वामित्व में खसरा नंबर क्या है, ग्राम कौन सा है, हल्का पटवार कौन सा है, यहाँ पर सब कुछ डिटेल भरने के बाद में यहाँ पर कृषक के द्वारा हस्ताक्षर किए जाएंगे और यहाँ से पटवारी या फिर पंच या फिर सरपंच या फिर कृषि पर्यवेक्षक के द्वारा इस शपथ पत्र को सत्यापित करवाया जाएगा। जैसे ही ये शपथ पत्र सत्यापित हो जाता है तो हमें यहाँ पर स्कैन करके अपलोड कर देना है। अगर हमारे खेत की दो जमाबंदी है तो हम दो जमाबंदी भी जोड़ सकते हैं और अगर एक है तो हमें एक स्कैन करके अपलोड कर देनी है। ये दोनों डॉक्यूमेंट जैसे ही हम अपलोड कर लेंगे उसके बाद में ये डिक्लेरेशन दिया गया है, इन सभी को सेलेक्ट कर लेना है और सबमिट कर देना है। ये सोलर पंप के लिए ऑनलाइन फॉर्म कोई भी भर सकता है अपने नज़दीक किसी भी ई-मित्र या फिर कॉमन सर्विस सेंटर या फिर स्वयं किसान या फिर किसान के परिवार का कोई भी सदस्य ऑनलाइन फॉर्म इस तरह से बिल्कुल फ्री में भर सकता है। जैसे ही हम फॉर्म को सबमिट कर देंगे उसके बाद में यहाँ पर एक रिपोर्ट का ऑप्शन दिया गया है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही हम रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे तो हम, तो हमने इस एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में जितने भी फॉर्म भरे हैं उन सभी फॉर्मों का यहाँ से स्टेटस चेक कर सकते हैं कि हमारा फॉर्म अप्रूव हुआ या फिर नहीं हुआ, हमारे क्रमांक कितने हैं, पंजीकरण संख्या क्या है, किस तारीख को फॉर्म भरा है, कौन सी योजना में फॉर्म भरा है, तो ये सब कुछ डिटेल हम यहाँ से चेक कर सकते हैं। हमने केवल आपको एक डेमो के रूप में दिखाया है कि सोलर पंप के लिए हम ऑनलाइन फॉर्म कैसे भर सकते हैं। और जैसे ही हमारा फॉर्म अप्रूव हो जाएगा तो उसके बाद में हमें डिमांड नोटिस जमा करवाना होता है। डिमांड नोटिस है वो सब्सिडी काट कर ही जमा किया जाता है और अपने नज़दीक बैंक में जमा करवाना होता है।
तो दोस्तों आज हमने आपको बताया कि अगर हम अपने खेत में सोलर पंप लगवाना चाहते हैं तो हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत होती है, हम ऑनलाइन फॉर्म कैसे भर सकते हैं। उम्मीद आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और कुछ नया सीखने को मिला होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।